दोस्तों नमस्कार। ऑनलाइन कंपनीज, जो ऑनलाइन कंपनीज है भारतवर्ष के अंदर में, उसके अंदर में काम करने वाले लोगों की क्या हालात हैं ये आप सब लोग जानते हैं। लेकिन आज तक इनके जो एक्चुअल हालात हैं, जो वास्तविक स्थिति है, इस पे ना कोई रिसर्च कर रहा था, ना ही कोई आंकड़े बाहर आते हैं जो आप लोग जानते हैं। आज मैं आप लोगों के सामने एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीजें रखने जा रहा हूं जो कोई छापेगा नहीं और कोई मीडिया दिखाएगा नहीं। पहली बार पच्चीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को एक सर्वे रिपोर्ट आया जिसके अंदर में जितने भी ऑनलाइन कंपनीज भारतवर्ष के अंदर में हैं बड़े बड़े, चाहे Ola हो, uber हो, फूड पांडा हो, स्विगी हो, फ्लिपकार्ट हो, अमेजॉन हो, इसमें जो काम करने वाले लोग हैं उनकी क्या दुर्गति है और उनका क्या वर्किंग कंडीशन है, इसके ऊपर एक रिसर्च किया गया ऑक्सफ़ोर्ड के दो रिसर्चर के द्वारा और साथ में बेंगलोर की एक I T firm थी, दोनों ने मिलकर इसके ऊपर रिसर्च किया और इसकी जो सच्चाई सामने आई है आप लोगों को जानना जरूरी है। लेकिन पहली बार ये रिसर्च का एक डेटा उन्होंने पब्लिश किया कि ऑनलाइन कंपनी में काम करने वाले वर्कर्स, चाहे वो डिलीवरी बॉय हो चाहे ड्राइवर्स हो जो ओला उबर कैब के तहत चल रहे हैं, इनके हालात क्या हैं। तकरीबन बारह कंपनियां जो टेक कंपनियां हैं, यानी कि जो ऐप बेस्ड कंपनियां हैं, उसके ऊपर ये रिसर्च किया गया और आपको ये जान के बहुत आश्चर्य होगा कि ये आंकड़ा जो आया है, जरा आप सुनिएगा, बिना वक्त लिए जरा इन आंकड़ों को गौर कीजिएगा। Flipkart, Dunzo, Big Basket, Zomato, Swiggy, Urban Clap, Housejoy, Rapido, Uber Eats, Uber, Ola और फूड पांडा, ये बारह कंपनियों पे रिसर्च किया गया और इनमें जो काम करने वाले लोगों के हालात हैं वो बद से बदतर है, जो इस सर्वे में भी दर्शाया गया है। हालांकि मैं हर वक्त ये कहता हूं कि ऑनलाइन कंपनी में जो काम कर रहे हैं उनके क्या हालात हैं, इस पे मैं कई सारे मुद्दे उठा चुका हूं। लेकिन आज मैं नहीं, आज ऑक्सफ़ोर्ड यूनिवर्सिटी के दो रिसर्चर और बैंगलोर के I T based company ने मिलकर ये रिसर्च किया है। जरा उनके आंकड़े सुनिएगा। ये जो सर्वे किया गया इसके अंदर में एक से दस तक का पॉइंटिंग सिस्टम रखा गया, यानी कि दस, जिसको दस मिलेगा वो सबसे अच्छी कंपनी होगी, वहां के वर्कर्स खुश हैं और वहां कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको ये जान के आश्चर्य होगा कि इसमें ओला उबर और ओला की फूड पांडा सबसे निचले स्तर पे रही, यानी कि वहां के वर्कर्स के हालात बद से बदतर है। जो सर्वे में कंडीशन लिया गया, यानी कि उनका पे कंडीशन कि वो कितना कमा रहे हैं, उनको क्या कितने पैसे ये कंपनियां दे रही है, कॉन्ट्रैक्ट्स यानी कि ये जो ठेकेदारी के रूप में उनको रखा है उनको कितनी कॉन्ट्रैक्ट उनकी समझ में आई है, बहुत सारी बातें उसके अंदर में थी। तीसरी पॉइंट थी मैनेजमेंट, कि ये जो मैनेजमेंट है इनका किस तरीके से है, क्या बिहेव करता है, बहुत सारी चीजें रही होंगी। चौथी चीजें थी रिप्रेजेंटेशन, यानी कि कोई दिक्कत हो जाती है, क्या कुछ हो जाता है तो कैसे ये उनके साथ इंटरेक्ट करते हैं, क्योंकि है तो वो ठेकेदार ही। उनके लिए एक बड़ा अच्छा नाम भी दिया गया है जो इन कंपनियों में ऑनलाइन में जो काम कर रहे हैं, जिग इकोनॉमी वर्कर। यानी कि जो जिग का मतलब यहाँ पे बिजनेस में यह है कि जिनको सिर्फ ठेकेदारी पे रखा जाता है कि आप जब मर्जी काम करो, जब मर्जी नहीं करना है जाओ, हमारी कोई जिम्मेवारी भी नहीं है, जैसा आप लोग जानते हैं। तो जिग का मोटा मोटा आप मतलब यही समझ लीजिए। जैसा कि मैं आप लोगों को बता रहा था कि एक से दस तक का उन्होंने पॉइंट रखा था और जिसका पॉइंट सबसे कम आएगा वो सबसे वर्स्ट कंपनी मानी जाएगी। किस कंपनी को कितने पॉइंट मिले? फ्लिपकार्ट को सात पॉइंट मिले, डुंजो को पांच पॉइंट मिले, बिग बास्केट को पांच पॉइंट मिले, जोमेटो को चार, स्विगी को चार, अर्बन क्लैप को चार, हाउस जॉय को चार, रैपिडो को तीन, uber ईट्स को तीन, uber यानी कि uber जो कैब कंपनी है उनको मिला है दो, Ola को दो, और Ola की ही जो Foodpanda delivery boy जो जिसमें काम करते हैं उनको मिला है दो पॉइंट। अब दो पॉइंट भी ओला, uber और ये फूड पांडा को जो दिया है उन्होंने दस में से दो, वो इसलिए दिया, लिख रहे हैं कि कम से कम ये मिनिमम पेमेंट उनको कर रहे हैं, जो लोकल मिनिमम वेजेस मिलना चाहिए वो मिल रहा है। अब ये पता नहीं ये डेटा कहां से उनको दिया रिसर्चर को, ओला उबर वाले क्या पे कर रहे हैं ड्राइवर्स को, मिनिमम वेजेस उनको मिल रहा है आज के डेट में। तो ये आंकड़ा उनको जिसने भी दिया है, हालांकि ऐसा लगता है कि जैसा ये ओला उबर वाले करते हैं कि लोग जब गवर्नमेंट को दिखानी पड़ती है तो अपने ही सिस्टम का डेटा दिखाते हैं जिसके अंदर में सारा कुछ ऐड करके दिखा देते हैं, देखो जी हम तो पंद्रह पंद्रह दस दस रुपए किलोमीटर दे रहे हैं, रेट दे रहे हैं, लेकिन वास्तव में ड्राइवर्स को किसी को पांच रुपए किलोमीटर, किसी को छह रुपए किलोमीटर, उसके ऊपर पेनल्टी, उसके ऊपर लेस की ड्यूटी, यानी कि पचास पचास परसेंट, साठ साठ परसेंट, सत्तर सत्तर परसेंट कमीशन। तो ये आंकड़े शायद उन्होंने नहीं देखा होगा, लेकिन सिर्फ कह रहे हैं कि पे ये ठीक कर रहे हैं, मतलब मिनिमम वेजेस पे कर रहे हैं, यानी कि ये दो पॉइंट भी जो दिया गया है ये भी शायद इसके हकदार भी ये लोग नहीं थे। लेकिन बाय the way जो इनको दस में से दो मिला है ये साबित करता है कि किस तरह से वर्कर्स की शोषण हो रहा है, ड्राइवर्स को शोषण हो रहा है। एक और चौंकाने वाली बात इसमें लिखी हुई है जो बिल्कुल सत्य है, जिसके बारे में मैंने बार बार जिक्र किया था कि बहुत सारे वर्कर्स ऐसे हैं जो इन कैब कंपनियों में या इन ऑनलाइन कंपनियों में काम कर रहे हैं, उनको यह नहीं पता कि उनके कॉन्ट्रैक्ट में क्या लिखा हुआ है, क्योंकि उनका कॉन्ट्रैक्ट जो लैंग्वेज वो ड्राइवर्स हो चाहे वो किसी और ऑनलाइन कंपनी में काम करने वाले वर्कर हो, उस लैंग्वेज में नहीं लिखी हुई है, और जिसकी वजह से उनके कॉन्ट्रैक्ट में क्या लिख के उन पे उनसे साइन कराया जाता है ये उनको बिल्कुल पता नहीं है। ये भी सर्वे में सामने आया है और ये रहा आपके सामने। सरकार को ये कहते हैं कि हम जॉब बांट रहे हैं, कौन सा जॉब बांट रहे हैं? ड्राइवर्स तो अपना सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कर रहे थे, स्वरोजगार कर रहे थे, सरकारी कानून उनके लिए था, सरकारी रेट उनके लिए था, ट्रैफिक पुलिस उनके लिए था, सब कानून उनके लिए था, लेकिन इन लोगों को ऑनलाइन कंपनी वालों को बीच में बिठाया गया। एनीवे, मैं इस पे ज्यादा बात नहीं करते हुए सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि जो बेरोजगारी का रिकॉर्ड टूटा है और जिस तरह से ऑनलाइन कंपनी में जो वर्कर्स काम कर रहे हैं, जितने भी ऑनलाइन कंपनी के हमने नाम गिनवाए यहाँ पे जिसपे रिसर्च किया गया है, उनका क्या हाल है ये आप सब लोग जानते हैं भारतवर्ष के अंदर में। लेकिन फिर भी गवर्नमेंट इनको अवार्ड दे रही है। इसमें चौंकाने वाली सबसे बड़ी बात रिसर्च में ये है, जो रिसर्चर ने भी इसमें भी लिखा है कि इन बारह कंपनी में से कोई भी कंपनी रिकॉग्नाइज नहीं है जिसको हम कह सकते हैं कि पूरी तरह से लीगली हो। इनमें से कोई भी कंपनी नहीं है, या आने वाले नजदीकी समय में इनको कोई रिकॉग्निशन मिल जाए ऐसा भी नहीं है। तीसरी पॉइंट जो लिखा है उन्होंने कि कोई भी लेबर यूनियन जो ये ऑनलाइन कंपनीज हैं इनमें नहीं है। एक और महत्वपूर्ण बात इसमें लिखा गया है रिसर्च में, जो उन्होंने पाया है कि जो ऑनलाइन कंपनी में काम करने वाले हैं उनकी जो शिकायतें होती है, उनकी जो परेशानी होती है, उनको भी सुनने वाला इन कंपनीज में कोई नहीं है। एक बात यहाँ पे और भी चौंकाने वाली है और बिल्कुल सच बात है कि जिस तरह से इन ऑनलाइन कंपनीज में काम करने वाले वर्कर्स, चाहे ड्राइवर्स हो चाहे डिलीवरी बॉय हो, जो पर ट्रिप पे काम करते हैं, कह रहे हैं कि जैसे एक कंपनी बैंगलोर की थी इस रिसर्च के अंदर में, वो कहती है बैंगलोर जैसे ट्रैफिक में पर ट्रिप या पर रेट पे, पर पीस रेट पे जो पर ट्रिप पे काम कर रहे हैं उनके लिए जान का बहुत खतरा है, क्योंकि वो अपनी जान की बाजी लगा के बहुत जल्दी में होते हैं ताकि वो ज्यादा से ज्यादा काम कर सके। तो ये भी एक सच्चाई है। जिस तरह से आप सब लोग जानते हैं जो आज ओला उबर के ड्राइवर्स हैं उनको किस तरह से एक फंसाया जाता है कि इतना ट्रिप करोगे ये मिलेगा, तो जान की किस तरह से एक जान की बाजी लगा के ड्राइवर्स भागते रहते हैं, जिसमें सवारी का भी खतरा है, बहुत सारी चीजें हैं। तो इस रिसर्च के तहत ये उन्होंने खुद कहा है, रिसर्चर ने अपने रिसर्च रिपोर्ट में कहा है कि बहुत ही वर्स्ट कंडीशन है जो ऑनलाइन कंपनीज में काम कर रहे हैं। तो आप जैसा देख सकते हैं कि ओला, उबर और फूड पांडा को दस में से दो पॉइंट मिले हैं, जो कि सबसे कम है। तो उनमें काम करने वाले वर्कर्स की तो और भी बदतर स्थिति है। लेकिन इन्हीं कंपनियों को हमारी सरकार तमगे दे रही है, मेडल दे रही है। जैसा कि हमारी सरकार आज हर स्टेशन पे इनको पार्किंग दे रही है, हर मेट्रो स्टेशन पे पार्किंग दे रही है, हर एयरपोर्ट पे पार्किंग दे रही है, लेकिन वही जो आम जो ड्राइवर्स अपना सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करते थे उनकी रोजगार में सेंध लगा के और ये कुंडली मार के उनके रोजगार पे बैठ गए हैं और कहते हैं कि हम रोजगार बांट रहे हैं। तो दोस्तों, जो रेगुलेशन, जो पॉलिसी इनके लिए बनती है उनमें इन चीजों का कोई जिक्र नहीं होता, कोई इन चीजों को कंसीडर नहीं करता कि कितने ड्राइवर्स ने इनकी बिजनेस पॉलिसी की वजह से आत्महत्या कर ली, कितने ड्राइवर्स की हत्याएं कर दी गई, कितने ड्राइवर्स के परिवार में क्या चल रहा है आज के डेट में इनकी वजह से। और जिस तरह से रोजगार इन्होंने लोगों का छीन के उस रोजगार पे कब्जा किया, शायद इसी को डिजिटल इंडिया कहते हैं, शायद इसी को ईज ऑफ बिजनेस कहते हैं, व्यापार करने की सरलता कहते हैं, शायद इसी को मेक इन इंडिया कहते हैं। शुक्रिया दोस्तों।